तो हेलो गाइस, क्या हाल चाल है आप सबके? आई होप सो बहुत बढ़िया होंगे, और अगर नहीं है तो इस वीडियो को देखो, हो जाओगे। आज हम डिस्कस करने वाले हैं JIGL के पेपर की स्ट्रैटेजी क्या रहेगी। ये आज हमारी सीरीज़ का फिफ्थ वीडियो होने वाला है। JIGL का जो पेपर है उसको अगर हम देखें, दो तरीके से उसको करा जा सकता है। सबसे पहले तो छोटे-छोटे चैप्टर्स पढ़ के निपटा दो, याद करके निपटा दो, देन उसके बाद बड़े चैप्टर्स पे आओ, क्योंकि बड़े चैप्टर्स जो है वेटेज कैरी करते हैं काफ़ी ज़्यादा एंड इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम्स के लिए। बट जो मैं अपनी स्ट्रैटेजी अगर बताऊं तो मैंने किस तरीके से प्रिपेयर करा था, मैंने पूरे 17 चैप्टर्स को अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड करा था। आईसीएसआई हमें कोई बाइफर्केशन नहीं देता, बट हम तो कर सकते हैं। Part A, part B, part C. Part A सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर्स, पार्ट बी थोड़े से least important chapters and part C least important chapters, right. So देखते हैं सबसे पहले पार्ट ए। पार्ट ए के अंदर हमारे सीपीसी आ जाएगा, सीआरपीसी आ जाएगा, आईपीसी आ जाएगा। हमें पता है कि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं एंड वेटेज कैरी करते हैं, राइट। देन उसके बाद हमारा constitution of India, the most lengthy and the most important chapter of JIGL, part A में रखते हैं। बार बार इसको रिविजन्स करो, 8 से 10 12 रिविजन्स हम इसकी आराम से कर सकते हैं। तो डेफिनेटली पार्ट ए के चैप्टर्स की रिवीजन 10 से 12 बार करनी पड़ेगी। सोर्सेज ऑफ लॉ थोड़ा सा टेक्निकल है बट इंपॉर्टेंट चैप्टर है एंड लेंदी चैप्टर है। अगर हम अनूप सर की रिवीजन सीरीज को अगर लेकर चलें तो अनूप सर काफ़ी ज़्यादा सफिशिएंट जो कंटेंट होता है सोर्सेज ऑफ लॉ का वो करवा देते हैं अपनी रिवीजन सीरीज में। तो yes we can refer Anoop sir. Then उसके बाद interpretation of statutes important chapter है एंड वेटेज कैरी करता है। JIGL में ध्यान रखना कि मैक्सिम्स, जो लीगल मैक्सिम्स होते हैं उसको डेफिनेटली याद करना। अगर एग्जाम में हम लिखते हैं उनको, हमें एक एक्स्ट्रा एज मिलता है। केस लॉज को याद करना, केस लॉज को हमेशा रेफर करना पेपर के अंदर, राइट। देन उसके बाद हमारा आता है पार्ट बी। पार्ट बी में टॉर्ट इजी चैप्टर है, हो जाएगा, बहुत ज़्यादा कोई डिफिकल्ट चैप्टर नहीं है, कोई टेक्निकल चैप्टर नहीं है, टॉर्ट आराम से हो सकता है। जनरल क्लॉजेज एक्ट बहुत ईजी है, उसमें कुछ भी नहीं है, सम सेक्शंस हैं, उसको हम आराम से पढ़ सकते हैं जनरल क्लॉजेज एक्ट में। देन उसके बाद लिमिटेशन एक्ट कुछ भी नहीं है। आर्बिट्रेशन इंटरेस्टिंग चैप्टर है, थोड़ा सा नया चैप्टर है, उसको हम डेफिनेटली कर सकते हैं, थोड़ा सा उसको बार बार पढ़ना पड़ेगा लेकिन आर्बिट्रेशन हो जाएगा। देन उसके बाद एविडेंस एक्ट हो सकता है। एविडेंस को जो है सीपीसी, सीआरपीसी और आईपीसी के साथ ही पढ़ा जाता है, बट एविडेंस इतनी ज़्यादा वेटेज कैरी नहीं करता, तो इसलिए पार्ट बी में है। लेकिन जब भी हम पढ़ेंगे तो सीपीसी, सीआरपीसी, आईपीसी के साथ ही एविडेंस को पढ़ा जाएगा, राइट। देन उसके बाद पार्ट सी में जितने भी बचे कुछ चैप्टर्स हैं सारे पार्ट सी में आ जाएंगे। रजिस्ट्रेशन, आरटीआई, आईटी और स्पेशल कोर्ट्स। क्लियर है ये चीज़ हमको। अब देखते हैं अगर हो सके constitution of India definitely module में से कवर करना। मॉड्यूल में से काफ़ी ज़्यादा केस स्टडीज़ होती हैं जो आ सकती हैं एग्जाम के अंदर। टॉर्ट को मॉड्यूल से कवर करना, काफ़ी ज़्यादा केस स्टडीज़ हैं जो आ सकती हैं। मॉड्यूल से पढ़ना ज़्यादा टफ नहीं है इन चैप्टर्स को, इसलिए मैं स्टार, स्टार मार्क कर देता हूँ या फिर हाईलाइट कर देता हूँ। जब भी हम पढ़ें तो इनको हमें मॉड्यूल से कवर करना है या फिर हम कर सकते हैं स्कैनर्स वगैरह। मॉड्यूल से डेफिनेटली कवर करना है इन चैप्टर्स को। पूरा मॉड्यूल हम नहीं पढ़ सकते, बट कुछ चैप्टर्स को जो इंपॉर्टेंट है, वेटेज कैरी करते हैं, उनको हम डेफिनेटली पढ़ सकते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन ईजी लैंग्वेज है, मॉड्यूल के अंदर कर सकते हैं। टॉर्ट है, ईजी लैंग्वेज है, कर सकते हैं। सोर्सेज की थोड़ी सी डिफिकल्ट है, इंटरप्रिटेशन मॉड्यूल से करा जा सकता है। देन उसके बाद general clauses act, limitation act, ये मॉड्यूल से करे जा सकते हैं। देन उसके बाद सोर्सेज तो नहीं, सोर्सेज की लैंग्वेज जो है टफ डिफिकल्ट है। देन उसके बाद रजिस्ट्रेशन एक्ट मॉड्यूल से करा जा सकता है। देन उसके बाद बस इतने चैप्टर्स हैं जो हम मॉड्यूल से डेफिनेटली इजी वन गो में कर सकते हैं, इजी लैंग्वेज के साथ है मॉड्यूल के अंदर, तो इनको हम मॉड्यूल से कर सकते हैं। करना चाहें तो सारे कर सकते हैं एंड करने चाहिए, बट अगर ना हो तो इन चैप्टर्स को तो डेफिनेटली मॉड्यूल में से कवर करना चाहिए। क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा वेटेज कैरी करते हैं ये चैप्टर एंड मॉड्यूल में से केस स्टडीज़ आ सकती हैं डेफिनेटली, तो हमें मॉड्यूल में से कवर करना चाहिए। एंड आगे हम डिस्कस करने वाले हैं नेक्स्ट सीरीज़ के अंदर, ये JIGL का तो अपना खत्म हो गया, आगे हम डिस्कस करने वाले हैं टैक्स CMA FSM के बारे में। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दें, लाइक कर दें वीडियो को, कमेंट कर दें एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें। Thank you so much. और अगर कोई क्वेरी है तो कमेंट पे लिख दें या फिर मेरे को पर्सनल WhatsAp पे डीएम कर दें। Thank you so much.